Virat Kohli यार भाई दिल से सलाम है यार, क्या ही बंदा है, आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस, माइंड ब्लोइंग यार, क्या ही गेम खेला है आज विराट कोहली ने यार। 83 रन नाबाद 59 बॉल्स में 141 के स्ट्राइक रेट से, और ऐसी सिचुएशन में जबकि स्टार्ट अच्छा नहीं मिला आरसीबी को, और एक छोर को पूरा संभाले रखा है यार। जबरदस्त इनिंग भाई, आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस भाई, एक ही दिल है यार, कितनी बार जीतोगे। First match, second match, third match, यहाँ तक कि कोई विराट कोहली का साथ देने के लिए तैयार नहीं है। फाफ डुप्लेसी आज भी कुछ खास नहीं कर पाए, तो ग्लेन मैक्सवेल लगातार बैक टू बैक फेल हो रहे हैं भाई, पिछले दो मैचों में कोई खास नहीं कर पाए। आज के मैच में ग्लेन मैक्सवेल को दो चांस मिले थे, केकेआर वालों ने दो बड़े अच्छे कैच ड्रॉप करे, तो शायद उस टाइम लग रहा था कि मैक्सवेल आज कुछ ना कुछ जरूर जलवा दिखाएंगे और आरसीबी की दूसरी जीत का आगाज होगा, आरसीबी को आज फिर चार पॉइंट हो जाएंगे। वही उल्टे सीधे शॉट, आउट हो गए फिर से, दो बार जाल में फंसाया था, एक बार हर्षित राणा ने और एक बार सुनील नारायण ने, लेकिन क्या हुआ उसके बाद भी कुछ नहीं कर पाए खास। और विराट कोहली की तारीफ करनी पड़ेगी भाई, पांच विकेट गिर गए दूसरे छोर से, लेकिन ये बंदा लोहे की दीवार की तरह खड़ा रहा एक छोर पर, बीस ओवर तक खेल के गया भाई, लास्ट बॉल तक नाबाद। वो कहते हैं ना कि हीरे को कितना भी तपाया जाए ना तो उसकी चमक नहीं जाती, ये वो हीरा है भाई। आप किसी भी सिचुएशन में विराट कोहली को क्रीज पे उतार दो, one day, T twenty, test, भाई उसके बल्ले से रन ही निकलते हैं। और आज विराट कोहली ने एक और कारनामा किया है, ipl में 109 कैच विराट कोहली पकड़ चुके हैं, जो कि किसी भी प्लेयर के लिए पहली बार हुआ है। 109 कैच विराट कोहली ने ipl में पकड़ ली हैं और आज एक और 50 विराट कोहली ने मार दी है। मतलब 50 और 100 तो विराट कोहली के नॉर्मल सी बात हो गई है, लेकिन कोई भी उनका साथ नहीं दे पाता और बहुत कोशिश की, लेकिन फिर भी 182 तक स्कोर को खींचा विराट कोहली ने पांच विकेट तक, किसी ने साथ नहीं दिया। मैक्सवेल को इतना चांस मिला, लेकिन लास्ट में दिनेश कार्तिक की तारीफ करनी और कैमरन ग्रीन की भी तारीफ करनी होगी यार, अच्छी इनिंग खेली, तैंतीस रन बनाए इक्कीस बॉलों में, दो छक्के मारे। और दिनेश कार्तिक ने लास्ट में डीके और वीके का बड़ा अच्छा सपोर्ट रहता है, लास्ट में बड़ी तगड़ी सपोर्ट दी है विराट कोहली के साथ दिनेश कार्तिक ने। जस्ट नौ बॉलों में ट्वेंटी रन मार के गए हैं दिनेश कार्तिक, जिसमें तीन छक्के मारे हैं और दो सौ पचास के स्ट्राइक रेट से बड़ी तगड़ी इनिंग खेल गई, यानी कि फिनिश अच्छा दिया था, लेकिन स्टार्ट कोई खास नहीं मिल पाया, जिसकी वजह से स्कोर 182 पर ही रह गया। लेकिन भाई अब कोलकाता के सामने 82 रन अगर आरसीबी बनाता है तो उनके लिए तो ये ऐसे मानो कि 120 110 के आसपास हैं, क्योंकि कोलकाता में जो इस बार बैटिंग है ना वो दस नंबर तक है भाई। मिचेल स्टार्क भी ठीक ठाक बैटिंग कर लेते हैं, हर्षित राणा ही बचते हैं, उसके अलावा कौन है उसके, वो भी एक इम्पैक्ट प्लेयर में आ जाते हैं लास्ट में अगर बैटिंग की जरूरत होती है तो। उनके लिए भाई दो सौ रन प्लस चाहिए ऐसी पिच पे, और आरसीबी के साथ तो पता नहीं उनकी कौन सी दुश्मनी है। बट यार वेल प्लेड विराट कोहली के लिए तारीफ करनी पड़ेगी। विराट कोहली ने जैसी इनिंग खेली है लास्ट दो स्टार्टिंग के दो मैचों में भी, फर्स्ट मैच में, सेकंड मैच में, और आज फिर अपनी आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस दी है। ये अनस्टॉपेबल बंदा है भाई, ये इंडिया का ही नहीं पूरे वर्ल्ड का किंग है, और क्रिकेट के रिकॉर्ड शायद ही विराट कोहली के आने वाले टाइम में कोई तोड़ पाए, इसीलिए ही किंग कोहली कहा जाता है विराट कोहली को। आरसीबी की जितनी भी सपोर्ट बनी हुई है, आरसीबी की जितनी भी फैन फॉलोइंग बनी हुई है, सिर्फ इसी बंदे की वजह से बनी हुई है। और हर साल ये होप रह जाती है कि इस बार नहीं तो इस बार, इस बार नहीं तो इस बार आरसीबी जीत जाएगा।
खैर इस बार पक्का चांस है आरसीबी के जीतने का, और वुमेन्स टीम भी ट्रॉफी ले आई है, तो कोशिश है कि यार जो पिछले 16 सालों में ना हो सका वो इस बार हो जाए, ऐसा कुछ जिससे कि वुमेन्स टीम भी ले आए और मेंस टीम भी ले आए और सामने दोनों ट्रॉफी रख के सेलिब्रेशन हो सके। इंतजार रहेगा यार मैच में विराट कोहली के हाथों में उस ट्रॉफी को लिफ्ट करने का, जो विराट कोहली का एक तरह से सपना है और विराट कोहली पूरी जान झोंक देता है उसको हाथों में रखने के लिए कि काश ipl की ट्रॉफी आरसीबी के हाथों में आ जाए और जितने फैंस उस लम्हे का इंतजार कर रहे हैं ना, वो सपना उनका पूरा हो जाए। But well played Virat Kohli की तारीफ करनी होगी यार, आउटस्टैंडिंग बैटिंग, बहुत अच्छा लगा यार विराट कोहली की परफॉर्मेंस देख के। और अच्छा लगता है कि यार हमारा प्लेयर, हमारा किंग कोहली इतनी मेहनत करता है पिच पे अपनी टीम को जिताने के लिए, लॉयल है एकदम, और हर वो कोशिश करता है जो विराट कोहली से हो सकती है अपनी टीम को जिताने के लिए। आरसीबी का जैसे ही थोड़ा बहुत कॉन्फिडेंस बढ़ता है, ये केकेआर सामने आ जाती है, हर साल उनको पेल देती है। पता नहीं भाई कौन सा टोटका करवा रखा है केकेआर वालों ने आरसीबी पर। आरसीबी को सामने देखती पता नहीं इनको क्या हो जाता है, इतनी मार देते हैं। पिछली बार रसल ने पेल दिया था, इस बार रसल का नंबर नहीं आया तो भाई साहब नारायण नारायण, क्या पारी खेल के गए जबरदस्त यार, 6 ओवर में 85 रन। और आज जहां मैच हुआ है इस ग्राउंड पे 6 बार आमने सामने मिले हैं कोलकाता और आरसीबी, और 6 की 6 बार कोलकाता नाइट राइडर्स जीती है, आरसीबी एक बार नहीं जीती। या तो आरसीबी किस्मत खराब है या फिर विराट कोहली की बेचारी किस्मत खराब है। देखते हैं अगले मैच में क्या परफॉर्मेंस रहती है आरसीबी की, तो वेट करते हैं अगले मैच का और मिलेंगे बहुत जल्द एक नई वीडियो के साथ। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करें।